विज्ञान की अपार सफलता के बाद मैं उमेश पांडे आप सभी लोगों के लिए क्लास टेंथ सोशल साइंस से रिलेटेड भी वीडियोस बनाने वाला हूँ और आप लोग इस वीडियोस को अच्छे से समझते हुए आगे चलोगे। तो आज की ये वीडियो ज्योग्राफी के चैप्टर वन जो कि डेवलपमेंट एंड रिसोर्सेज से रिलेटेड है, तो आप लोग इस वीडियो को भी पूरा देखें। पूरा देखने के बाद वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें। अगर चैनल अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं हर एक बेसिक पॉइंट जो इस चैप्टर से रिलेटेड है। हेलो स्टूडेंट, ज्योग्राफी के जो चैप्टर वन है डेवलपमेंट एंड रिसोर्सेज से रिलेटेड, उसी की आज ये वीडियो है। उम्मीद करता हूँ आप लोग क्लास टेंथ में हैं तो थोड़े सीरियस होंगे ज्योग्राफी को लेकर। तो आज सीखते चलते हैं, समझते चलते हैं। चैप्टर वन की शुरुआत मैंने आज की है, तो उम्मीद करता हूँ आप लोग लाइव वीडियो में, स्ट्रीमिंग में आप लोग समझ लोगे पूरा हर एक पॉइंट, बेसिक्स पॉइंट जो आप लोगों को इंपॉर्टेंट है समझने का, तो समझ लेते हैं। सबसे पहले कुछ पॉइंट्स हैं जो आप लोगों को इस चैप्टर में जानने हैं। तो रिसोर्सेस होता क्या है, ये पॉइंट आप लोगों को समझना है। क्लासिफिकेशन ऑफ रिसोर्सेस है क्या, on the basis of origin, on the basis of exhaustibility, on the basis of ownership and the last one on the basis of status. ध्यान रहे, स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट से रिलेटेड रिसोर्सेज को कैसे विभाजित किया गया है, कैसे क्लासिफाइड किया गया है, ये भी आप लोगों को समझते चलना है। उसके बाद डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्सेज जो है, ये चैप्टर आप लोगों को पढ़ाया जाएगा, ये पार्ट आप लोगों को पढ़ाया जाएगा। रिसोर्स किस तरह से प्लान करेंगे आप लोग, किस तरह से आप लोगों को यूटिलाइजेशन करना है इन्हीं रिसोर्सेज का जो आप लोगों को प्रकृति से मिले हैं। लैंड रिसोर्सेज में आप लोग किस प्रकार से प्रोटेक्ट करना है इसको, लैंड रिसोर्सेज इन इंडिया में किस प्रकार से ये पूरा छाया हुआ है, land use pattern in India किस प्रकार से भारत में है ये, लैंड डिग्रेडेशन किस प्रकार से जो लैंड डिग्रेड हो रहा है, डिप्लीट हो रहा है, top most upper layer of soil जो हट रही है उसको कैसे रोका जा सकता है, कैसे कंजर्व किया जा सकता है, ये भी आप लोग इसी में पढ़ोगे। सॉइल एज ए रिसोर्स किस प्रकार से आप लोगों की सहायता करती है, ये भी आप लोग बताओगे। क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल्स जो कि alluvial soil, black soil, red and yellow soil, laterite and the next is arid soil and the last one is forest soil. तो ये सारी सॉइल्स जो कि इंडिया में आप लोगों को दिखाई दे सकती है, कहीं पर भी किसी रीजन में मिल सकती है, तो ये आप लोगों को पढ़ना है। उसके बाद जो लास्ट पार्ट है सॉइल इरोजन एंड कंजर्वेशन वाला, ये most important part of this chapter है, इसको आप लोगों को ध्यान रखना है। इसकी वीडियो मैंने रिसेंटली अभी हाल ही में नाइन्थ क्लास के साइंस के चैप्टर में, रिसोर्सेस वाले चैप्टर में मैंने पढ़ाया है। उम्मीद करता हूँ आप लोग सॉइल इरोजन और सॉइल कंजर्वेशन को डीपली से पढ़ने के लिए उसी वीडियो को लॉग इन करोगे। ठीक है, समझ में आ गई। वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग डिस्क्रिप्शन से भी देख सकते हो। आगे बढ़ लेते हैं, एक टॉपिक को अच्छे से समझ लेते हैं। ध्यान रखना, सबसे पहला नाम क्या था, रिसोर्सेस होता क्या है। तो रिसोर्सेस क्या होता है तो समझ लेते हैं। रिसोर्सेस का मतलब जो भी चीज हम लोग को प्राकृतिक रूप से, अप्राकृतिक रूप से, प्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से जो भी हम यूज कर रहे हैं वो सब क्या है, रिसोर्सेस है। तो everything available in the our environment which can be use to satisfy our needs, मतलब हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो भी चीजों की हम जो पूर्ति कर रहे हैं, जो भी चीजों का हम उपयोग कर रहे हैं, उन्हें ही हम लोग कंसीडर करते हैं एज ए रिसोर्सेस के अंतर्गत। समझ में आ गई बात।
प्रोवाइडेड it is technological हो सकती है, एक्सेसिबल हो सकती है, इकोनॉमिकली हो सकती है, फ्लेक्सिबल हो सकती है, कल्चरली हो सकती है, acceptable can be term as a resource. मतलब उसे ही हम लोग कह सकते हैं कि वो क्या है, रिसोर्स है। समझ में आ गई बात। रिसोर्स आप लोगों को सिंपली भाषा में समझ लेना कि जो कुछ भी हमारी इस एनवायरनमेंट में जो कुछ भी हमारी हमको मिल रहा है उसे ही हम लोग कंसिडर करते हैं एज अ रिसोर्स के अंतर्गत। ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ रिसोर्सेज आप लोगों ने टॉपिक लिख लिया था, वही टॉपिक यहाँ लिख लेते हैं। क्या चीज लिखना है, the resources can be classified as on the basis of origin. तो ओरिजिन का मतलब कैसे ये रिसोर्सेज तैयार हुए। तो इन रिसोर्सेज को तैयार करने के लिए दो कंटेंट काम आएंगे, एक होगा बायोटिक, दूसरा होगा एबायोटिक। तो बायोटिक मतलब जिसमें जान हो, जैसे हमने कहा क्या फॉरेस्ट, फॉरेस्ट क्या है, फॉरेस्ट एक तरह का बायोटिक रिसोर्स है। अगर हमने कहा प्लांट, प्लांट भी बात कर लेते हैं, इसी फॉरेस्ट के अंतर्गत आते हैं, ये भी एक बायोटिक है। एनिमल्स ये भी एक बायोटिक है, ह्यूमंस ये भी बायोटिक है। मतलब जिसमें भी जान आप लोगों को मिल जाए उसमें आप लोग कह सकते हैं कि ये बायोटिक रिसोर्स है। जबकि हम लोग एबायोटिक के अंदर क्या पढ़ते हैं, सॉइल पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, एयर पढ़ते हैं, और क्या पढ़ते हैं, सनलाइट पढ़ते हैं। ये सारे रिसोर्सेज जो हमको मिल रहे हैं एबायोटिकली मिल रहे हैं, एबायोटिक कंटेंट के माध्यम से मिल रहे हैं। अब बात करेंगे on the basis of exhaustibility. Exhaustibility जो बन चुके हैं उनका प्रयोग हम लोग किस प्रकार से कर रहे हैं, क्या वो रिन्यूएबल है, क्या वो नॉन रिन्यूएबल है, इसको देखते हुए भी इनको डिवीजन किया गया, इनको क्लासीफाई किया गया है। समझ लेते हैं इसको भी। रिन्यूएबल का मतलब समझ लेते हैं, जैसे सपोज करिए वाटर है, इसका यूज हो रहा है, यूज होने के बाद खपत हो रहा है, खत्म हो रहा है, लेकिन इसको रिन्यूअल भी किया जा रहा है, मतलब एक तरफ तो ये जा रहा है, दूसरी तरफ ये बन रहा है। तो इस तरह के रिसोर्सेज को बोलते हैं रिन्यूएबल रिसोर्सेज। क्लियर समझ में आ गया। अब नॉन रिन्यूएबल क्या है, जैसे हम लोग बात करें फॉसिल फ्यूल्स की, तो एक बार फॉसिल फ्यूल्स बन गए उसके बाद दोबारा इनको बनाना संभव नहीं है। तो इसी तरह के रिसोर्सेज जिनको बनाना संभव नहीं है उन्हीं को हम लोग बोलते हैं नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज। ठीक है, क्लियर समझ में आ गया। नेक्स्ट क्या है, on the basis of ownership. तो ऑनरशिप के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, एक इंडिविजुअल होता है मतलब स्वयं का व्यक्तिगत होता है, कम्युनिटी मतलब समुदाय का होता है, नेशनल मतलब राष्ट्रीय होता है, इंटरनेशनल मतलब अंतरराष्ट्रीय लेवल पर होता है। तो इसको भी देखते हुए रिसोर्सेज को बांटा गया है। नेक्स्ट क्या है, on the basis of status of development, जैसे पोटेंशियल हो गया, डेवलप्ड स्टॉक्ड हो गया, and the last one is reserves हो गया। ठीक है, समझ में आ गई पूरी बात, क्लियर समझ में आ रहा। आगे बढ़ते हैं on the basis of origin को लेकर। तो ओरिजिन को लेकर अभी आपने पढ़ा था कितने तरह के थे, दो तरह के, कौन कौन से, बायोटिक था और दूसरा एबायोटिक था। बायोटिक में किसको कंसीडर करेंगे, सिंपली आप लोगों को समझ लेना है, पढ़ लेना है। क्या पढ़ना है, biotic resources consider these are the obtained from the biosphere and have life such as human beings, flora and fauna. तो फ्लोरा क्या होता है, मतलब प्लांट वाले जितने भी चीजें थी प्लांट से रिलेटेड उनको हम लोग कंसीडर करते थे फ्लोरा में। And the last one is fauna. क्या होता है, फौना मतलब जो भी एनिमल से रिलेटेड चीज़ें होती हैं वो सब फौना के अंतर्गत आती हैं। फिशरीज कंसीडर किए जाते हैं, ध्यान रहे फिशरीज किसमें कंसीडर किए जाएंगे, बायोटिक रिसोर्सेज में। एंड द लाइव स्टॉक जो भी होंगे वो सब किसमें रखे जाएंगे, बायोटिक रिसोर्सेज के अंतर्गत। समझ में आ गई पूरी बात, बायोटिक रिसोर्सेज होते क्या हैं, कभी कभी इंडिविजुअल क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एबायोटिक रिसोर्सेज में all those things which are composed of non living things से बने होते हैं उन्हें हम लोग बोलते हैं एबायोटिक रिसोर्सेज। जैसे रॉक्स मतलब चट्टाने, या फिर मेटल्स की अगर बात करें तो ये भी क्या है, एक तरह के एबायोटिक रिसोर्सेज हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। On the basis of exhaustibility मतलब कैसे बनाए जा सकते हैं, नॉन रिन्यूएबल है कि रिन्यूएबल है। तो रिन्यूएबल की बात करते हैं, the resources which can be renewed हो जाते हैं, दोबारा से तैयार किए जा सकते हैं। कैसे, रिप्रोड्यूस के माध्यम से, by physical, chemical and mechanical process के द्वारा, are known as renewable resources. For example की बात करें जैसे solar energy, wind energy, water energy, forest and wild life etcetera, these are commonly known as renewable resources. अब नॉन रिन्यूएबल क्या होते हैं ये भी समझ लें, इसी का अपोजिट होता है नॉन रिन्यूएबल। लेकिन अब हम लोग बात करेंगे on the basis of ownership के अकॉर्डिंग। तो ऑनरशिप में आप लोगों ने पढ़ा था इंडिविजुअल रिसोर्सेज। क्या था इंडिविजुअल रिसोर्सेज, समझ लेते हैं। The resources owned privately by individual are called individual resources. For common example में क्या लिखोगे, प्लॉट। सपोज करिए कोई प्लॉट आपने खरीद रखा है, आपका कोई एक हाउस है, तो ये सब क्या होगा, आपका व्यक्तिगत होगा, ये किसी समुदाय के द्वारा नहीं चलता है, ये व्यक्तिगत होता है। समझ में आ गई बात। आप कम्युनिटी लेवल पर देख लेते हैं, ओन कम्युनिटी ओन रिसोर्सेज क्या होते हैं, the resources which are accessible होते हैं, चलाए जाते हैं to all the members of the community, मतलब समुदाय में रहने वाले समस्त नागरिकों के द्वारा चलाए जाते हैं। जैसे पब्लिक पार्क्स, आप लोगों ने देखा होगा आपके सामने जो पार्क्स हैं उसमें डिफरेंट टाइप्स के काइंड्स के पीपल आते हैं, टहलते हैं, घूमते हैं, चले जाते हैं। तो ये जो है इसको बोलते हैं कम्युनिटी ओन्ड रिसोर्सेज, मतलब इसका प्रयोग आप लोग अपने नीड्स के लिए करते हो। पिकनिक स्पॉट्स ये भी समझ में आ गया, ओन्ड बाय अ कम्युनिटी के द्वारा इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, समझ में आ गई बात। Natural resources, the resources which come under the nation and are known as sorry national resources की बात कर रहे हैं, तो नेशनल और इंटरनेशनल था तो नेशनल समझ लेते हैं। ऐसे रिसोर्सेज जो which come under nation are known as nation resources. Technically all the resources belong to the nations, मतलब जो कुछ भी टेक्निकली है वो सब बिलोंग करता है नेशनल रिसोर्सेज के अंतर्गत। ऑन the basis of क्या है, स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट के आधार पर पोटेंशियल रिसोर्सेज के बारे में अगर आप लोगों से पूछा जाता है बोर्ड के एग्जाम में, तो रिसोर्सेज which are found किसमें, इन आर रीजन, किसी रीजन में पाया जाता है बट हैव not utilise, इसका इस्तेमाल नहीं हो पाता है। The region Rajasthan and Gujarat have enormous potential for the development of wind and solar energy, लेकिन इसका इस्तेमाल अच्छे ढंग से नहीं हो पा रहा है। समझ में आ गई बात, कहानी समझ में आ रही? हर एक पॉइंट जो कि बेसिक्स है वो भी आप लोगों को समझ में अच्छे से आ रहा होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोग लास्ट तक देखते चलोगे, एंड तक देखते चलोगे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें, कमेंट करते चलें। कोई टॉपिक जो आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा पूछते चलें। हर एक टॉपिक्स को आप लोगों को बेसिक्स जानकारी दी जा रही है, इसलिए हमसे जुड़े रहें, ठीक है, एंड तक जुड़े रहें।
क्या कह रहा है, डेवलपमेंट रिसोर्सेज क्या होते हैं, रिसोर्सेज which are surveyed किए जाते हैं, सर्वे, सर्वे किया जाता है जिन पर, and the quality and the quantity have been determined for the utilization को देखते हुए, ठीक है। यूटिलाइजेशन मतलब हम लोग किस प्रकार से उस संसाधन का उपयोग करते आए हैं, ठीक है। स्टॉक की बात करते हैं, लेबर स्टॉक आप लोगों ने पढ़ा था, the resources that have been surveyed किया जाता है but can not be use due to a lack of technology, मतलब टेक्नोलॉजी की कमी के कारण इसका इस्तेमाल नहीं हो पाता है। For example water is a compound of a two inflammable gases का होता है, टू इनफ्लेमेबल गैसेस का मतलब होता है जैसे ऑक्सीजन हो गया और क्या है हाइड्रोजन हो गया, इन दोनों का ही क्या है एक योग है, इन्हीं दोनों से मिलकर एक बना हुआ कंपाउंड है। उसी से रिलेटेड अगर हम बात करें hydrogen and oxygen which can be used as a rich source of energy but we don't have technical know how to use them, इनको किस प्रकार से यूज किया जाए इसका इस्तेमाल हम लोग नहीं कर सकते। अब बात करते हैं डेवलपमेंट रिसोर्सेज से रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में। Resources are vital in the human survival, मतलब रिसोर्सेज तो हमारे सामने बहुत सारे हैं। इट वॉज बिलीव्ड दैट, ऐसा विश्वास किया जाता है that resources are free gifts of nature, मतलब नेचर में ये जो रिसोर्सेस हैं ये एक तरह के फ्री गिफ्ट हैं जिसका इस्तेमाल हम लोग करते आए हैं। ह्यूमन बींग्स यूज देम, कैसे यूज करते हैं हम लोग, इनडिस्क्रिमिनेटली करते हैं, and this has led to the following major problem, और हम लोगों को कई तरह की समस्याओं का जो है सामना करना पड़ता है, जैसे depletion of resources for for satisfying the greed of few individuals, मतलब अगर हम लोग इनका इस्तेमाल अच्छे से करते चले जा रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर इनका इस्तेमाल हम लोग ज़्यादातर कर रहे हैं, जैसे फॉसिल फ्यूल्स का इस्तेमाल हम लोग ज़्यादातर कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, मिसयूज़ कर रहे हैं, तो आगे ये हम लोग को मिलने वाला नहीं है, ठीक है। समझ में आगे डिप्लीशन के बारे में। Accumulation of resources in few hands which divides करता है society into two rich people और पुअर पीपल में, ठीक है। एक्यूमुलेशन ऑफ रिसोर्सेज मतलब यहाँ पर दो चीज़ों में बांटा गया है, एक गरीब और एक दूसरा अमीर। Indiscriminate exploitation of resources has led to the global ecological क्या होता है क्राइसिस है, जो कि आज के इस एटमॉस्फेयर में एक घातक समस्या के रूप में चल रहा है, जैसे global warming, ozone layer depletion, environmental pollution and the last one is land degradation. तो लैंड डिग्रेडेशन के बारे में आप लोग अभी आज पढ़ोगे। For a sustain quality of a life, global peace and equitable distribution of resources have become essential हो चुके हैं, आज हम लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। For using resources judiciously we need to adopt sustainable economic development. हम लोगों को एक सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट तैयार करना पड़ा है, जिसके आधार पर हम लोग ये कह सकते हैं कि सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जिसका मतलब होता है development should take place without damaging the environment and development in the present should not compromise with the needs of the future generations. मतलब ऐसा ये most important parts of this chapter है, ध्यान रखना। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की डेफिनेशन आप लोगों से पूछी जाती है बोर्ड के एग्जाम में। होता क्या है, ऐसा डेवलपमेंट जिसको तैयार करने के बाद ध्यान रहे किसी भी चीज़ का डैमेज होना पॉसिबल नहीं है, मतलब किसी और को हम लोग डैमेज नहीं कर सकते, जैसे एनवायरनमेंट को, या फिर बात करें प्रेजेंट should be compromise, मतलब किसी भी प्रकार का कंप्रोमाइज़ नहीं होता है हमारे नीड्स को लेकर, हमारे फ्यूचर जनरेशन्स को लेकर। हम लोग बिल्कुल भी ध्यान रखना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो भी होता है ये किसी भी चीज़ को डिस्ट्रॉय किए बिना ही डेवलपमेंट के अंतर्गत आ जाता है। ठीक है, समझ में आ गई। ये अच्छी बात है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है बाकी सारे डेवलपमेंट का ध्यान रखते हुए पूरा किया जाता है, तो और किसी में डिस्टर्बेंस ना आ पाए, इसी वजह से सस्टेनेबल डेवलपमेंट ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। बात करते हैं रिसोर्स प्लानिंग की, किस प्रकार से आप रिसोर्स को प्लान कर सकते हो। तो resource planning is a complex process होती है जो identification and inventory of the resources across the regions of the country, ये एक कंट्री पर आधारित होता है। This involve surveying, mapping and adequate and the quantities and estimation and the measurement of the resources. किस प्रकार से हम लोग मेजर कर सकते हैं इंप्लीमेंटेशन रिसोर्सेज का, डेवलपमेंट का, प्लान्स का, ये हम लोग को समझते चलना है। थर्ड पॉइंट में matching the resources development plans and the over of national development plans, मतलब हर एक प्लान्स को हम लोग को देखते चलना है, बारीकता से समझते चलना है। रिसोर्सेज का यूज जो हम लोग को समझना है वो भी पता लगाते चलना है। अब बात करते हैं लैंड रिसोर्सेज की। तो लैंड क्या है, हम लोग की जो जमीन है, धरती है, उसका इस्तेमाल हम लोग किस प्रकार से करते आए हैं, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। Land is a natural resources of almost importance होता है हमारे लिए। It support करता है नेचुरल वेजिटेशन को, मतलब जो भी फसल हम लोग उगाते हैं इसी लैंड पर ही उगाते हैं। समझ में आ गई बात। Wild life, human life, economic activities, transport and communication system, ये सभी कुछ आधारित होता है, सभी कुछ माना जाता है, इसी के अंतर्गत आता है। अगर ये ना हो तो हम लोग कल्पना नहीं कर सकते अपने जीवन की। समझ में आ गई बात। इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? Land is present in the limited size, so we must use them effectively. Clear हो गया। लैंड रिसोर्सेज इन इंडिया की अगर बात करें तो about 43% of land area is plain है, which provides facilities for the agriculture as well as in the industries purpose. ठीक है, अबाउट 25 7% क्या है, area of the country is plateaus है। उसके बाद regions that possesses rich reserve, reserves किए गए हैं ऑफ मिनरल्स के तौर पर, फॉसिल फ्यूल्स के तौर पर और फॉरेस्ट के तौर पर। ठीक है, 27% समझ में आ गया। उसके बाद land use pattern in India, किस प्रकार से हम लोग लैंड का इस्तेमाल करते आए हैं, इसी को थोड़ा समझ लेते हैं। The use of land is determine करता है फिजिकल फैक्टर्स को लेकर, सच एज क्या है, topography, climate, soil types, human factors such as population density, technological capabilities and the culture and the traditions etcetera. इन्हीं पर ही लैंड का जो रिसोर्सेज का यूटिलाइजेशन है वही आधारित होता है। Land use data however is available only 93% of the total geographical area because the land use reporting for the most of the north east state except Assam has not been done fully. पूरी तरह से असम ने इसका इस्तेमाल नहीं किया है। ऑल्सो सम एरियाज जैसे जम्मू कश्मीर के कुछ एरियाज हैं ऑक्यूपाइड किए गए हैं भाई पाकिस्तान के द्वारा एंड चाइना के द्वारा हैज़ not been सर्वे, उनका सर्वे नहीं हो पाया, जिस कारण इसमें बताने में सक्षम हम नहीं हो पाए हैं। ठीक है, land degradation and conservation measures क्या होते हैं इसको थोड़ा समझ लेते हैं। Human activities such as deforestation, overgrazing, mining and acquiring contributed land degradation. तो कई तरह की एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ हम लोग की अगर अपनी बात करें तो जैसे डिफॉरेस्टेशन, हम लोग क्या तैयार कर रहे हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन तैयार कर रहे हैं।
जिसको बढ़ावा हम लोग दे रहे हैं, जिसकी वजह से हम लोग पेड़ों को कटाव चालू कर दिए हैं, जिसकी वजह से डिफॉरेस्टेशन होता है। इसके बाद ओवर ग्रेजिंग, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेजिंग करा रहे हैं पशु पशुओं के द्वारा। उसके बाद माइनिंग, कई तरह की माइनिंग प्रोसेस की जाती हैं डिफरेंट टाइप्स के रिसोर्सेज को पाने के लिए, and the quarrying and the contributed in the land degradation. ये सारी समस्याएं लैंड डिग्रेडेशन से रिलेटेड है। Measures to control land degradation, कैसे हम लोग बचाव कर सकते हैं इस डिग्रेडेशन का। सबसे पहला एफोरेस्टेशन, मतलब पेड़ों को लगाना। दूसरा planting of shelter belts of the plants, मतलब डिफरेंट टाइप्स के जो बेल्ट तैयार किए गए हैं, शेल्टर बेल्ट्स, उनका इस्तेमाल करना। कंट्रोल ऑन ओवर ग्रेजिंग, अगर हम लोग ओवर ग्रेजिंग पे कंट्रोल कर लें तो हमारी जो लैंड डिग्रेडेशन है उस पर हम लोग काबू पा सकते हैं। Stabilization on the sand dunes by the growing thorny bushes, तो स्टेबलाइज कर दें अगर सैंड ड्यून्स को, वो हम लोग की बहुत सहायता करेगा बाय ग्रोइंग थॉर्नी बुशेस के द्वारा। ठीक है, proper management of waste lands of control and mining activities, हम लोग को माइनिंग एक्टिविटीज़ को भी कंट्रोल करना पड़ेगा, प्रॉपर मैनेजमेंट करना पड़ेगा वेस्ट लैंड्स का। तो ध्यान रहे अगर कोई लैंड्स वेस्ट है तो उस पर हम लोग उसका सदुपयोग कर सकें, इस प्रकार की हम लोग की सोच होनी चाहिए, विचार होने चाहिए, तो ऐसे प्रयास करने चाहिए। अब बात करते हैं सॉइल एज अ रिसोर्स, तो सॉइल का इस्तेमाल हम लोग कैसे रिसोर्स के तौर पर कर रहे हैं इसको समझ लेते हैं। Soil is the most important renewable natural resources है, मतलब दोबारा से ये बनाया जा सकता है। It is the medium of the plant growth, मतलब यहाँ पर एक मीडियम है जो प्लांट ग्रोथ से रिलेटेड है, प्लांट की ग्रोथ से, मतलब प्लांट क्या कर रहे हैं यहाँ पर ग्रो कर रहे हैं, and the support different types of living organism on the earth, मतलब इसी पर ही हम लोग एक तरह से कह सकते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या है, डिपेंडेंट है इसी सॉइल पे ही। तो क्लासिफिकेशन अगर बात करें क्लासिफिकेशन ऑफ सॉइल्स की, तो on the basis of the factor responsible for the soil formation, colour, thickness, texture, age या फिर केमिकल एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज को लेकर the soil of India can be classified in the different types. मतलब in the on the basis of factors, मतलब कई तरह के फैक्टर्स होते हैं जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं सॉइल फॉर्मेशन करने में, सॉइल को बनाने में, जैसे कलर हो गया, थिकनेस हो गई, टेक्सचर हो गया, एज हो गया, chemical properties and physical properties हो गई, जो कि इंडिया में क्लासीफाइड किए गए हैं डिफरेंट वे के अकॉर्डिंग। तो देख लेते हैं सबसे पहली जो सॉइल है आप लोगों को कोर्स में रखी गई एलुवियल सॉइल है। तो alluvial soil entire northern plains are made up of alluvial soil, मतलब जितने भी नॉर्दर्न प्लेन्स है वहां पर सारी सॉइल किस तरह की बनी है, एलुवियल सॉइल की ही बनी है। Also found in the eastern coastal plains में ये देखने के लिए मिलेगी, particularly in the deltas of the Mahanadi, Mahanadi के जो डेल्टास बनने थे, and the Godavari, Krishna and the Kaveri rivers, यहाँ पर आप लोगों को इस तरह की सॉइल देखने के लिए मिल जाएगी। Fertile soil therefore fit for agriculture purpose, मतलब एक तरह की फर्टाइल सॉइल है, therefore fit for agriculture purpose, मतलब यहाँ पर आप लोग अच्छे से एग्रीकल्चर कर सकते हैं। उसके बाद regions of alluvial soil are intensively cultivated and densely populated होता है, मतलब ज़्यादातर ये मिलता है। रिच इन पोटास, मतलब इसमें, इस सॉइल में, सॉइल मतलब इस मिट्टी में पोटाश की मात्रा अच्छी होती है, फॉस्फोरिक एसिड अच्छी मात्रा में मिलता है, and the lime which are ideal for this growth of sugar cane, paddy plant, wheat and other cereal and pulse crops. मतलब इस तरह के मिट्टी में, इस तरह की सॉइल में आप लोग किस तरह के क्रॉप को उगा सकते हो, जैसे शुगर केन हो गया, पैडी प्लांट्स हो गए, व्हीट हो गया and other cereal and pulses crops को आप लोग अच्छे आसानी से उगा सकते हैं। तो एलुवियल सॉइल आप लोग समझ गए होंगे।
आगे बढ़ते हैं, दूसरी सॉइल की तरफ चलते हैं जिसका नाम है ब्लैक सॉइल। नाम से लग रहा है ब्लैक है, black in colour and also known as रे, रेगुर मिट्टी, जिसको हम लोग बोलते हैं हिंदी में रेगुर मिट्टी, तो इसी को हम लोग रेगुर सॉइल बोलते हैं। Ideal for the growing cotton and is also known as black cotton soils. मतलब अगर हम लोग कपास की खेती करें तो कपास की खेती के लिए जो सबसे उपयुक्त सॉइल होती है, उपयुक्त मृदा होती है, वो होती है ब्लैक सॉइल। ठीक है, तो ब्लैक सॉइल समझ में आ गया। ये फाइंड कहाँ होती है, पाई कहाँ जाती है, plateaus of Maharashtra, Saurashtra, Malwa, Madhya Pradesh and Chhattisgarh, also along the Godavari and Krishna valley. ठीक है, समझ में आ गया कहाँ पर इसकी स्टेबलाइजमेंट होती है, कहाँ पर ये फाउंड होता है, कहाँ पाई जाती है, ये क्लियर हो गया। Made up of extremely fine particles, clay materials, well known for the capacity of hold moisture. मतलब मॉइस्चर को कैपेसिटी करने की हो चुकी इसकी प्रॉपर्टी होती है, बेस्ट होती है, rich in calcium carbonate, magnesium, potash and lime. तो समझ में आ गई ब्लैक कॉटन सॉइल, समझ में आ गया पूरा, समझ में आ गई क्यों कॉटन सॉइल कहलाती है, क्लियर हो गया। रेड एंड येलो सॉइल की बात करते हैं, found in all the areas of low rainfall in the eastern and southern part of the Deccan plateaus. ठीक है, तो ऐसे पार्ट में पाई जाती है जहाँ रेनफॉल इन द ईस्टर्न, तो लो रेनफॉल होती है यहाँ पर, उस तरह की जो सॉइल होती है वो कैसी होती है, रेड एंड येलो सॉइल होती है। Also found in parts of the Odisha, Chhattisgarh, southern part of the middle Ganga plain along with the Piedmont zone and the Western Ghats. तो इस तरह के जो जोन्स होते हैं वहाँ पर रेड एंड येलो सॉइल पाई जाती है। Development of a reddish colour due to diffusion of iron in the crystalline and the metamorphic rocks. तो इसी मेटामॉर्फिक रॉक्स को देखते हुए इसको पार्ट्स को बांटा गया है ओडिशा में, छत्तीसगढ़ में, southern parts of the middle Ganga plain जो कि रिलेट करते हैं, यहाँ पर ये सारी जो क्रिस्टलाइन एंड मेटामॉर्फिक रॉक्स के अकॉर्डिंग ये पाई जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट सॉइल जिसका नाम है लेटराइट सॉइल। तो लेटराइट सॉइल होती क्या है इसको थोड़ा समझ लेते हैं। Develop in area with in high temperature and heavy rainfall, मतलब टेम्परेचर कैसा है, हाई है, एंड रेनफॉल कैसी है, हैवी है। Found in Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Madhya Pradesh and hilly areas of Odisha and Assam. तो समझ में आ गया, most important parts of this chapter है लेटराइट सॉइल। कहाँ पाई जाती है फिर से एक बार देख लेते हैं, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu, Madhya Pradesh and the hilly areas of Odisha and Assam. Suitable for the cultivation with adequate doses of the manures and the fertilizers. Low humus, low humus content पाए जाते हैं because decomposers like bacteria get destroyed हो जाते हैं due to the high temperature. मतलब डिकम्पोजर्स जो होते हैं, जो डिकम्पोज करते हैं किसी ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक मटीरियल्स को, वो क्या हो जाता है यहाँ पर किल हो जाते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं ड्यू टू द टेम्परेचर यहाँ कैसा है, हाई है। समझ में आ गई बात। अब बात करते हैं एरिड सॉइल की। Arid soil found in the western parts of the Rajasthan. Rajasthan के वेस्टर्न पार्ट में एरिड सॉइल पाई जाती है। After proper irrigation these soils become cultivate, cultivatable हो सकते हैं, कल्टिवेबल हो सकते हैं। यहाँ पर उपजाऊ फसल के लिए फसलें उगाई जा सकती हैं। Lacks humus moisture because dry climates, मतलब ड्राई क्लाइमेट होने के बावजूद यहाँ पर जो मॉइस्चर है उसकी मात्रा जो है कम हो जाती है, ह्यूमस की मात्रा कम हो जाती है। High temperature makes the evaporation faster, मतलब यहाँ पर पानी जो पेड़ पौधों से निकलता है वो तेज होता है, मतलब एवोपरेशन की जो दर होती है वो तेज होती है। Salt content is very high and common salt is obtained by the evaporating by the water. समझ में आ गया, सॉल्ट कंटेंट बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं, ऑब्टेन किए जाते हैं एवोपरेटिंग द वाटर के माध्यम से। अब बात करते हैं लास्ट में फॉरेस्ट सॉइल के बारे में। इसको थोड़ा सा समझ लें, नाम से ही लग रहा है, found in the hilly areas and the mountainous areas where sufficient rain forest are available. Features differ based on the locations. Loamy soil होती है, सिल्टी होती है in valley sides and the coarse grain in the upper slopes. समझ में आ गई बात। Silt of the lower parts of the valleys particularly on the river terraces and alluvial fans are fertile होती हैं। ठीक है, बात करते हैं soil erosion and the soil conservation, most important part of this chapter है, ध्यान रहे। इसका टॉपिक मैंने क्लास नाइन्थ की वीडियोस में चैप्टर नेचुरल रिसोर्सेज से रिलेटेड चैप्टर में पूरा समझाया है। उम्मीद करता हूँ आप लोग डिस्क्रिप्शन से वीडियो में जो वीडियो बनाई गई है नाइन्थ क्लास की उसमें आप लोग पूरा वीडियो देखोगे। यहाँ पे थोड़ा समझ लेते हैं natural ways of soil erosion, जैसे विंड है, ग्लेशियर है and wide water lead to soil erosion है, ये भी टॉपिक उसमें रखे गए हैं, आप लोग वहाँ से अच्छे से समझ सकते हो। ह्यूमन एक्टिविटीज़ जैसे deforestation, overgrazing, construction and mining etcetera contributes करता है इन सॉइल इरोजन को। ठीक है, मेजर्स जो कंट्रोल है टू सॉइल इरोजन जैसे strip cropping, planting shelter belts in the hilly areas and using contour ploughing and the terrace farming, these are the most important terms use in the soil erosion as well as soil conservation. तो समझ में आ गई होगी पूरी बात, समझ में पूरी टॉपिक्स वीडियो समझ में आ गई होगी। वीडियो खत्म हो चुकी है, उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों ने पूरी देखी होगी। लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। ध्यान रहे वीडियो अगर सब्सक्राइब सॉरी चैनल अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, पूरी वीडियो देखा करें तभी आप लोगों को पूरी वीडियो समझ में अच्छे से आ पाएगी। आगे जो आप लोग हाई स्कूल की तैयारी कर रहे हैं वीडियो आप लोग देखते चलें, हर एक वीडियो पर आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताए गए हैं, हर एक चीज़ को आप लोगों को बेसिकली तौर पर समझाया गया है, टॉपिक्स क्लियर कराए गए हैं। अगर कोई भी टॉपिक्स अगर आप लोगों को समझ में नहीं आए तो आप लोग इंडिविजुअल या तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर कमेंट्स के माध्यम से आप लोग टॉपिक्स पूछ सकते हैं। वीडियो पूरी देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।